नमस्कार, मैं कमर गाजी, नवभारत में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं युवा यूनिटी फाउंडेशन के संस्थापक योगेश चलवादी जी। आइए उनसे बात करेंगे कि फाउंडेशन का उन्होंने जो शुरू किया है उसके पीछे का उनका उद्देश्य क्या है और उस फाउंडेशन के माध्यम से क्या-क्या करना चाहते हैं समाज सेवा।
अ, सबसे पहले मैं अ, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा नवभारत का, क्योंकि अ, नवभारत ने हमेशा ही हमारे कामों को सराहा है और लोगों तक पहुँचाया है। तो नवभारत का और कमर काजी जी का मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। द युवा यूनिटी फाउंडेशन ये एक ऐसी संस्था है जो युवा वर्ग चलाते हैं। इसके पीछे का मकसद है बच्चों को शिक्षित करना, महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना और आरोग्य, जिसको हम एक अपनी संपत्ति मानते हैं, हमारे आरोग्य अगर अच्छा रहा तो हम सब कुछ कर सकते हैं, तो आरोग्य पे भी हम काम करते हैं। द युवा यूनिटी फाउंडेशन की जो नींव है ये अ, हमने रखी थी 2018 में। 26 जनवरी 2019 में पहला एक्टिविटी सेंटर हमने शुरू किया, जिसके माध्यम से हमने बच्चों को शिक्षित करने का काम किया। 9 अक्टूबर 2019 में हमने चालू किया युवा मोहल्ला क्लिनिक, जिसके ज़रिए हम लोगों को आरोग्य की सुविधा देना हमने चालू किया। उसी के साथ साथ हमने अ, 2020 में covid में बहुत सारे लोगों की सेवा की। आपको पता ना, बताना चाहूँगा कि भारत देश की पहली फूड एम्बुलेंस उस वक्त हमने चलाई और तकरीबन तकरीबन 5 लाख लोगों तक अना, अ, खाना पहुंचाने का, 25,000 लोगों तक राशन पहुंचाने का और बहुत सारे ज़रूरतमंदों को दवाइयाँ, दूध, दूध पाउडर, ये सारी चीज़ें पहुंचाने का कार्य हमने किया। और आज इस संस्था से तकरीबन तकरीबन 100 से 150 युवा जुड़े हैं जो देश के प्रगति में हमारे राष्ट्र को शिक्षित और मजबूत करने का काम यहाँ पे कर रहे हैं।
योगेश जी, युवा यूनिटी फाउंडेशन के माध्यम से मैंने देखा है, मैंने खबरें भी लगाई हैं नवभारत में कि आप दूर दराज जो ईंट भट्टी पे काम करने वाले के मजदूरों के बच्चों के लिए आप पढ़ाते हैं, पेड़ के नीचे आप इस उनको पढ़ाते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए आप।
पेड़शाला अ, सुन के थोड़ा आज के तारीख में अटपटा लगता होगा, जहाँ अ, अमीरों के बच्चे डिजिटल स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, मोबाइल पे पढ़ाई कर रहे हैं, वहाँ पे आज भी एक ऐसा वर्ग है जिसके बच्चे पेड़ के नीचे पढ़ाई करते हैं और वो वर्ग है मजदूर का वर्ग। आज बहुत सारे मजदूर हैं जो अ, ईंट भट्टी चलाने के लिए दूर दूर से आते हैं और अंबरनाथ में ईंट भट्टियों पे काम करते हैं। तो ऐसे मजदूरों के बच्चों के लिए हम ये पेड़शाला चलाते हैं और ऐसे तकरीबन 10 पेड़शालाएं हमारी अंबरनाथ, उल्हासनगर, बदलापुर एरिया में चल रही है, जिसके माध्यम से 300 बच्चों को शिक्षित करने का काम हमारे युवा कर रहे हैं।
वो कौन सी टीम है जो आप वो आप शिक्षा के लिए समय देकर अपने पास उनको बच्चों को पढ़ाने जाती है?
अ, हमारे अ, बहुत सारे वॉलंटियर हैं, मैं नाम लेना चाहूँगा। अ, आदित्य नीलकंठ, अंकिता शिंदे, अंकिता ठोकल, साइमा शेख, सागर माने, सिद्धेश माइन, नूर मोहम्मद शेख, साथ में इंदिरा चलवादी, ज्योति चलवादी, सुमन केवट, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, रोहित कुंभार, ऐसे बहुत सारे युवा वर्ग हैं जो अपना रोज़ का काम, अपनी पढ़ाई और अपनी जिम्मेदारियां संभाल कर देश के जो मजदूर है, जो वंचित है शिक्षा से, उनको शिक्षित करने का काम यहाँ पे कर रहे हैं।
सड़कों के किनारे सोने वालों के लिए, प्लेटफॉर्म पर सोने वाले गरीबों के लिए ठंडी में योगेश जी ने कंबल बांटे, तो ऐसे कुछ आपका अनुभव बताइए कि युवा फाउंडेशन के माध्यम से आपने कुछ अच्छा एक आधा कुछ उदाहरण पेश किया हो। जैसे एक जो गरीब था भिखारी, वो कई दिनों से वहाँ पड़ा था, कोई ध्यान नहीं देता था, आपने उनको घर तक पहुँचवाया, उसके बारे में आप थोड़ा सा डिटेल्स में बताइए।
द युवा यूनिटी फाउंडेशन एजुकेशन, हेल्थ और वुमेन एम्पावरमेंट पे तो काम करती है, साथ ही साथ जो लोग रास्तों पे पड़े होते हैं, जो मेंटली डिसेबल होते हैं, ऐसे लोगों के लिए भी हम नेपच्यून फाउंडेशन के साथ मिलकर काम करते हैं। ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करते हैं। एक केस बताना चाहूँगा, रानी रानी नाम की एक लड़की थी जो शिवाजी चौक एरिया में बैठती थी। एक वैशाली बोल के मैडम है, उन्होंने हमको कम्युनिकेट किया कि सर ऐसे ऐसे एक लेडीज़ है और वो यहाँ पे चौक पे बैठी हुई है, तो उसको हम कुछ कर सकते हैं क्या, वो थोड़ी मेंटली डिसेबल है। तो हमने उसको नेपच्यून फाउंडेशन के माध्यम से कोर्ट में से thane मेंटल हॉस्पिटल में एडमिट कराया। एडमिट करा के उसका पूरा इलाज कराया। इलाज करा के उस रानी को हमने बंगाल तक पहुंचाने का काम किया और उसको उसके फैमिली के साथ रीयूनियन कराया नेपच्यून फाउंडेशन की मदद से। तो इस तरीके से हम लोग अभी तक सात आठ लोगों को ऐसा करा चुके हैं। तीस से ज़्यादा बेघरों को हमने जो गवर्नमेंट के बेघर निवास है वहाँ पे एडमिट कराने का काम किया है। साथ ही साथ इकतीस दिसंबर, पच्चीस दिसंबर से इकतीस दिसंबर, ये जो एक हफ्ते का वक्त होता है, इस एक हफ्ते के वक्त में हम लोग ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन ड्राइव हर साल करते हैं। इस साल तकरीबन तकरीबन पाँच सौ से ज़्यादा ब्लैंकेट हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, जिसके लिए हमें मुस्तफ़ा भाई, नेश फाउंडेशन और एक ज़रिया फाउंडेशन, ऐसे बहुत सारे सोशल प्लेट ऑर्गेनाइजेशंस है जो हम जैसे युवाओं को प्रोत्साहित करती है। और बहुत सारे पत्रकार हैं जो ऐसी news अपने पेपर में देते हैं। कमर काजी अंकल भी उसमें से एक है जो ये सोशल news पेपर में लगाते हैं और जिसके माध्यम से बहुत सारे लोग आगे आकर हमें मदद करते हैं।
आप योगेश जी, आप कम उम्र में आपने काफ़ी काम के माध्यम से शोहरत कमाई है। आपको अब तक सबसे बड़ा पुरस्कार, जैसे पुरस्कार की पूरी लाइन लगी है, इसमें आप एक दो उल्लेख कर सकते हैं कि सबसे बड़ा किस संस्था के माध्यम से आपको गौरवान्वित किया गया?
आ, मेरी असली कमाई जो है आ, आज भी मैं एक रेंट के रूम में रहता हूँ और मैंने जो कुछ सेविंग्स की थी एक चार साढ़े चार लाख रुपए और उसमें कीर्ति प्रधान कमलेश ब्रिजवानी हमारे वॉलंटियर सागर साइमा नूर और भी वॉलंटियर्स है इन सब की मदद से हमने बच्चों के लिए दो क्लासरूम बनाए। कंप्यूटर लैब हमको आईडीबीआई बैंक की तरफ से कंप्यूटर्स कुछ मिले तो हमने कंप्यूटर लैब बनाया। तो आज जब यहाँ पे जो बच्चे शिक्षित होते हैं, जब बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं 280 के करीबन बच्चे यहाँ पे पढ़ते हैं तो जब ये 280 बच्चे यहाँ पे शिक्षा लेते हैं ना तो वही मेरे लिए सबसे बड़ा पुरस्कार है, मैं ऐसे मानता हूँ। लेकिन इसके अलावा भी अगर हम देखने गए तो बिहार में राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार से 2020 में मुझे सम्मानित किया गया। नेपाल में स्पेशल रिकॉग्नाइजेशन अवार्ड 2020 की तरफ से मुझे 2020 उससे मुझे सम्मानित किया गया। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में youth vision welfare society Nehru Yuva Kendra की तरफ से लोकसभा सांसद राम राम लखनपाल जी के हाथों से मुझे सम्मानित किया गया। साथ ही साथ maharashtra सरकार की तरफ से जो covid में मैं अंबरनाथ म्यूनसिपल काउंसिल काउंसिल में as a tracing testing team incharge काम कर रहा था, हेल्थ असिस्टेंट बोल के काम कर रहा था, तो उत्कृष्ट हेल्थ असिस्टेंट बोल के भी मुझे नवाजा गया। और हमारी संस्था को covid में सेवा देने के कारण संस्था को भी तहसील कार्यालय की तरफ से, maharashtra शासन की तरफ से उत्कृष्ट कार्य का सर्टिफिकेट दिया गया। तो ऐसे अनेकों अनेक पुरस्कार हमारी संस्था के नाम हुए हैं, हमारे बच्चों के नाम हुए हैं। तो आगे भी आप सब लोग मदद करते रहिए, ऐसे अनेक पुरस्कार हमें मिलेंगे ऐसी आशा करता हूँ।
हमारे साथ थे योगेश चलवादी जी। योगेश चलवादी जी ने काफ़ी गरीबों के लिए काम करते हैं। देख, इस स्लम क्षेत्र में बच्चों के लिए काम करें, शिक्षा का हो, स्वास्थ्य का हो या छोटी परिवहन की सेवा, इस मोहल्ले से लेके जाओ से तक ले जाने की। कैमरामैन सैयद के साथ मैं कमर गाजी, अंबरनाथ।